दोस्तों, अगर आप वन कार्ड यूज करते हो, वन कार्ड का जो एप्लीकेशन है वो अगर आप यूज करते हो, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि वन कार्ड का जो ट्रांजैक्शन है उस लिमिट को हम कैसे सेट कर सकते हैं या फिर कैसे हम लॉक कर सकते हैं। पूरी जानकारी अपने इस वीडियो में बताऊंगा, वीडियो आपको कंप्लीटेड देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो वन कार्ड है वो ओपन हो चुका है। फ़िलहाल यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि वन कार्ड जो एप्लीकेशन है, वन कार्ड जो मेरा है वो सिर्फ दो हज़ार रुपये का है। मैंने सिर्फ वीडियो बनाने के मकसद से दो हज़ार रुपये का वन कार्ड लिया था, जिसमें मुझे दो हज़ार रुपये की ही लिमिट मिली है और मैंने इसको छः महीने यूज कर लिया है। अब मैं इसको बंद करना चाहता हूँ तो मैं बंद भी करूँगा और उसका भी मैं वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। फ़िलहाल आज जो बता रहा हूँ मैं वो जानकारी क्या है, आज बता रहा हूँ कि देखो जी जो हमारी लिमिट है दो हज़ार रुपये की, हम इसमें से ट्रांजैक्शन लिमिट कैसे सेट करें, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा नीचे कार्ड वाला, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक जैसे आप करोगे आपके सामने कार्ड आ जाएगा कुछ इस प्रकार के डैशबोर्ड में, ठीक है। अब इसके बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखो मेरा जो फिक्स्ड डिपॉजिट है वो है दो हज़ार रुपये का, और ये दो हज़ार रुपये का जो फिक्स्ड डिपॉजिट है इसमें से हम जब एक साल बाद हमारी एफडी मैच्योर होगी तो यहाँ पर दो हज़ार में इक्कीस सौ पचपन रुपया हमारे बैंक में डिसबर्स करवाया जाएगा, ठीक है। अब हम चाहते हैं कि यहाँ पर हम अपनी ट्रांजैक्शन लिमिट को सेट करें, तो यहाँ पर देखो नीचे व्यू कंट्रोल का एक ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर कंट्रोल आपके साथ आ चुका है। अब नीचे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा दोस्तों ट्रांजैक्शन लिमिट, ठीक है, पर ट्रांजैक्शन लिमिट, ठीक है। आपको इस पर जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करते दोस्तों यहाँ पर आपको अमाउंट डाल देना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर सौ रुपये डालूंगा और सेव कर दूंगा तो बस मैं डेली का सौ रुपये ही स्पेंड कर पाऊंगा कार्ड से, ठीक है। इसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करें एडवांस कंट्रोल पे, तो एडवांस कंट्रोल पे भी हमको काफ़ी सारी सुविधाएं मिलती है, जैसे कि ऑनलाइन कितना ट्रांजैक्शन करना है, ठीक है, तो ऑनलाइन हम सेट कर सकते हैं। पोस्ट ट्रांजैक्शन कितना करना है वो भी हम सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है आ, ये जो कॉन्टैक्ट लेस जो है यहाँ पर कितना ट्रांजैक्शन करना है ये भी हम सेट कर सकते हैं। एटीएम विड्रॉल तो बंद है। भारत पे क्यूआर कोड से आप कितना स्पेंड करना चाहते हो वो भी हम लिमिट सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल दोस्तों यहाँ पर जितना जितना हम यहाँ पर लिमिट डालेंगे उतना ही ट्रांजैक्शन डेली बेसिस पे किया जाएगा। एक बात मैं आपको यहाँ पर क्लियर बता दूँ कि एक बार ट्रांजैक्शन सेट होने के बाद आप 24 घंटे तक दोबारा से ट्रांजैक्शन सेट नहीं कर सकते, ठीक है। और दोस्तों हम आपको बता दें कि ये जितना बड़ा आप एफडी यहाँ पर करवाओगे उतना ही बड़े बड़ा credit card मिलेगा। अगर आप पचास हज़ार की एफडी कराते हो तो पचास हज़ार रुपये का credit card मिलेगा। अगर आप एक लाख की एफडी कराते हो तो एक लाख रुपये का credit card मिलेगा। फिलहाल मैंने दोस्तों वीडियो बनाने के मकसद से 2000 की एफडी कराई थी जो कि पूरी छः महीने हो चुके हैं। मैं इसको बंद तो पहले भी कर देता, बट यहाँ पर रीज़न है कि अगर हम छः महीने के पहले बंद करते हैं तो यहाँ पर कुछ चार्जेस लगते हैं, तो छः महीने मेरे यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। अभी मैं इसको बंद करवाऊंगा, ठीक है, उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा कैसे बंद होता है। ओके फ्रेंड, फिलहाल आज का जो वीडियो है वो था ट्रांजैक्शन लिमिट को सेट करने के ऊपर। सो गाइस, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बता दें। अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। कोई भी कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ भी सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।